तो जी वीवर्स, वेलकम बेक टू पबजी वीजन चैनल या बेक टू वेलकम अबजी वीजन चैनल तो गाइस, आज एक नए वीडियो के साथ एक पर पिर से हम लोगों ने बेटर रोयाल को प्ले किया हुआ है और मतलब मैं अकेले हूँ और बाकी स्क्वार्ड हैं तो आएए चल लेते हैं और देख लेते हैं हम इस मिशन को कम्प्लीट कर पाते हैं यानि विनर कर पाते हैं यानि हमारा जो मुकाबला है वो स्क्वार्ड के साथ है चारों बंदों के साथ है ठीके तो हर एक के साथ स्कौार्ड होगा लेकिन मैं अकेले यहां पे लेंड कर पाया हूँ शायद मेरा नेट वर्क फिर से हो गया है खराब तो बाई लोग कमर की पेठिया बांद कर रखिये तो गाइज यहां पे बंदा आ गया है वट मेरे पास सुस्कनाचा स्नाइपर रिता ने दी अभी यह बंदा इदर उदर भाग रहा है तो में भी उसके पीछे पीछे आ गया बट आईए एक को तो हमने हमने पेठि बना दिये कि अब आगे देखेंगे क्या होता है पहले में गन चेंच कर लूँ क्योंकि यह स्नाइपर वैसे फजूल स्नाइपर है और एक और बंदा आगिया तो बंदा उपर है ठीक है और मैं जा रहा हूं उसके पीछे तो उसने हाँ तो एक और की बेटी बन गई तो एक और हो गई रोयल पास का बंदा था तो इसको भी हमने सुला दिया है एक दफा मैं स्नाइपर यह वाला रख दूँ तो गाइस पत्य चलेगा तो इसको तो स्नाइपर से मार दिया तो गाइस तीन चार पीठिया बन गई ठीक है और पत्य चलेगा और यहां पे कोई है या नहीं पहले मैं इसको रूड कर दूँ और गाइस मुझे बुलिट चाहिए होगी तो अच्छा स्नाइपर मिला है अभी बट यह स्नाइपर चलेंज नहीं है यह स्नाइपर मूड है यह नहीं यह बेटरोयाल मूड है जिसमें सारे गन आप उटा सकते हो तो यहां पे हमारी जो लोकेशन है वो चेंज हो गई एक बंदा है इसको हम किल करेंगे कोशिश करेंगे तो यह तो ऊपर चला गया तो इसको पतो हमने इसकी भी पेटी हमने बना दी लेवल तरी का हेलमट भी मिल गया सोरी वैसकट तो गैस पता चलेगा मैं इस गेम कुछ जीत पाऊंगा के नहीं एक और है तो इसको भी हमने किल कर दिया है इसके और साथी भी होंगे तो इसके बास भी बुलिट है बुलिट भी मिल गई तो छे बंदों की पेटी बन गई है और एक और बनना है जो के इधर तो इस बंदे को देखो ये इस टाइम पे अपनी हेल्फ पूरी कर रहा है जहां पर इसको लग भी रहा है के मेरे मौत नजदीक हैं लेकिन पिर भी वो ऐसी कमक लिक करता है तो भाई लोग आप लोगों के लिए एक टिप्स हैं के जब भी आप लोगों को लगे के एनिमी आ रहा हैं तो आप लोग अपनी हेल्फ का बिल्कुल छोड़ दो यानी अपनी हेल्फ को बिल्कुल चोड़ो आप उसको पहले मार दो क्योंके या वहां से बाग जाओ ठीके तो बहुत से लोग ऐसे करते हैं कि जब उसको एनिमी का पता चल जाते हैं पर वो उसी टाइम जो है हेल्फ पूरी कर लेता है जो कि ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए क्यो हाँ अलबत आपको लगे कि एनिमी दूर हैं तो आप करें मतलब अपना हेल्फ चेंज कर ले सोरी चेंज नहीं पूरा करें तो पता नहीं यहां पे एनिमी आई तिंक खत्म हो गए अभी मुझे दूसरी जगह जाना चाहिए तो ड्राप भी आ रहा हैं कि मुझे लिकाफ्टर वाला है कि हेलिकाफ्टर की आवाज आ रही है शायद में इस हिलिकाफ्टर को गिरा दूँ अबट एक दफ़ा दिख जाए तो बंद आ रहा है तो यहीं कई पे लिकाफ्टर था बट पता नहीं चला है ड्राप को किस ने ओपन कर दिया है तो मुझे ड्राप की तरफ नहीं जाना चाहिए किनके वेसी बी ड्राप को किसी ने ओपन कर दिया है मुझे पता चल गिया है मुझे एसी जगह चाहिए जहां पे तोड़ा सा हेल्थ मिले गोली तो है मेरे पास बट हेल्थ नहीं है उदना तो यहीं पे तो कुछ नहीं मिला मुझे हेल्थ यहीं देख लेते हैं क्या कर रहे हो यार ओ यहीं हिलिकाफ्टर वारा पिल से आ गया है एक दफ़ा यहीं मिल जाए तो एक और की पेटी बन गया ही इसके साथी भी होंगे इसके साथी यही कई होंगे वो आएंगे जरूर एक नेट ले लूँगा जरूरत पड़ सकती है इसकी भी तो गाइस पता चलेगा 41 किल बाकिए है 41 नहीं में बाकिए है और 8 को तो मैंने किल कर दिया है ड्राप आ रहा है ओ गुड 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 ड्राप बहुत करीब ड्राप हो गया है तो चलिए देख लेते हैं शायद उसमें कुछ अच्छा चीज हो स्नाइपर अगर मिला वो बड़ा वाला तो भी अच्छा है वरना वेस्टर तो मिल भी जाएगा लेवल तरी का बट ये गन मुझे नहीं चाहिए मुझे अपना वाला टीक लगता है स्नाइपर तो मिला नहीं तो एक और को तो हमने सुला दिया है इसके और भी दोस्त आएंगे जरूर इसके पास हेल्टी गोली भी मिली अच्छी बात है तेंक्यू ओई शिट मुझे पता था बंदे आएंगे तो उपर बंद आ है तो उसने बंद गिरा दिया है बट मेरा गेम क्रेश हो गया है तो गाइज आप लोग देख सकते हो मेरा जो नेट है वो काम नहीं कर रहा है गाइज तो इसको तो मैंने नाक आउट कर दिया है मेरा नेट काम नहीं कर रहा था मेरा गेम क्रेश हो गया था पता नहीं गेम लूप में ये गेम क्रेश हो जाता है गाइज अगर आप लोगों का क्रेश हो रहा है तो प्लीज मुझे कमेंट करके बता दे अगर हो रहा है आप लोगों का तो नाव बंदों की पेटी बन ही गई है और चब्वीस लोग बाकि है इस बंदे को देखो पागल है उदर जा रहा है बड़ देखता नहीं कोई है यहां पे तो एक मेरे पीछे है उसका दोस्त है आई तिंग ओ ओ इसको तो हवा पे किल कर दिया है एक और है ओ यार शिट मैं तो गाइज मेरा गेम पिर से क्रेश होने लगा है और यार इस दफ़ा तो बहुत ज़्यादा टाइम लिया क्रेशिंग में तो यह आप लोग देख सकते हो मुझे किल कर रहा है बंदा अगर मेरा गेम क्रेश नहीं होता तो बहुत अच्छा होता तो शायद मैं उस बंदे को भी मार सकता था तो यहां पर एक बंदा था मुझे वोग किल करना होगा पता नहीं वोग किदर चला गया हुआ हुआ है हुआ है है अज़कि वोग मिल गया तो स्नाइपर शाट देंगे और यार यह बंद तो बहुत तेजी से जा रहा है तो बाई लोग आप लोग देख सकते हो पीछे भी बंद है और और सामने भी बंद है तो यार इसने तो मुझे किल ही करना है कहां चला गया मेरा नेट काम नहीं कर रहा और वो मुझे पे गोली बरसाए जा रहा है ओ यार शिट शिट तो इसको तो किल कर दिया है सिरफ मेरा एक दफ़ा में अपनी हेल्ट चेंज कर लूँ तो में बाल बाल बच गया तो बहुत सक्त गेम है गाइस रोयल पास वाले बंदे जो है जिसे उन्हें रोयल पास लियाया हुआ है वो इसमें ज्यादा है बट मेरा गेम बार बरार क्रश कर रहा है तो मैं यहां पर जाता हूँ ताके तोड़ा सा सेफ हो जाओं तो अभी पता चलेगा दस लोग बागी है दस बंद की बेटी बनाना भागी है गाइस पता चलेगा मैं इस गेम को कम्पलीट कर पाता हूँ या नही मैं अकेले हूँ और बाकी स्क्वाड है तो मैंने इसा चलेंच आज एपलाई किया है ताके आप लोगों को अच्छा लगे तो बाकी चार चार बंदे है और मैं एक हो एक और बंद आ गया दो बंदे आ गए है उसको मैं स्नाइपर से किल करने की कोशिश करूँगा तो ओ यार शिट तो आप लोग देख सकते हो मैंने बहुत कोशिश की तो आप लोगों ने देख लिया मैंने पिर से एक शाट दी ओ शिट मैंन तो गाइज मैंने कोशिश की बरपूर बट किसी और तरफ से मुझे मारा गिया और मैं चार नमबर पर आगिया लेकिन ये एक स्कॉाड थी और मैं अकेले था तो आप लोग देख सकते थे तो वीडियो अच्छे लोगों तो प्लीस वीडियो को लाइक कर देन चैनल पर नए हो तो प्लीस सब्सक्राइब करके आल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना ताकि वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोगों को पहले से मिल सके और हाँ कमेंट में जरूर बताना मेरा गेम प्ले अच्छा है या नहीं मैं इसी तरह वीडियो डालता रहूं या ही तेंक्स पर वाचिंग मिलते हैं नेक्स वीडियो में